Hello everyone, this is Evergreen channel all age group. तो आज हम लोग पढ़ेंगे Communication के बारे में। Communication, BusinessCommunication as a subject आपका होगा B.Com में, M.Com में, तो ये इसके लिए भी इम्पॉर्टेंट है। और ये पेपर वन जो हमारा Net/Jrf है उसके लिए भी ये इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करते हैं हमारा Communication का। सो, ये जो वर्ड है Communication, ये कहाँ से डिराइव हुआ है पहले ये जान लेते हैं। ये जो वर्ड है Communication, ये लैटिन शब्द से डिराइव हुआ है। लैटिन शब्द कौन से वर्ड से डिराइव हुआ है? लैटिन के कम्युनिस्ट से। लैटिन के कम्युनिस्ट वर्ड से ये डिराइव हुआ है, जिसका मतलब होता है कॉमन। कॉमन मतलब आम चीज़। कॉमन मीन्स आपको पता ही है, नेचुरल एक्टिविटी जो हम लोग करते ही करते हैं, आम चीज़ है जो natural activity of all humans which is to convey opinion. जैसे कि हम नेचुरली बात करते हैं, अपनी फीलिंग्स बताते हैं, अपने ओपिनियन बताते हैं, कोई जानकारी देते हैं, ये नेचुरल चीज़ सबको पता है। So to convey opinion, feelings, information and ideas to others through written और स्पोकन वर्ड्स। Communication आपको पता ही है दो तरह की होती है, रिटन होती है या तो वर्बल होती है। तो जो Communication वर्ड है वो लैटिन के कम्युनिस्ट वर्ड से डिराइव हुई है, जिसका मतलब है कॉमन। कॉमन मतलब नेचुरल एक्टिविटी जिससे हम अपनी फीलिंग्स, ओपिनियन, आइडियाज़, इंफॉर्मेशन को दूसरे तक पहुंचाते हैं, या तो लिखकर या तो बोलकर, या तो बॉडी लैंग्वेज के थ्रू या साइंस के थ्रू। बहुत लोग साइंस के थ्रू इशारा करते हैं कि इधर आ जाओ, कम here, come here, ऐसे बोलते हैं ना, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, कम here, come here. सो ये साइन लैंग्वेज हो गई। और हम इसको सिंपल तरीके में क्या बोल सकते हैं, Communication एक प्रोसेस है शेयर करने का इंफॉर्मेशन, मैसेजेस, जिससे हमें कुछ रिस्पॉन्स मिले अगले इंसान से। कुछ हम ऐसी बात बताएं, चाहे कोई भी नॉर्मल बात बताएं, तो दूसरा कोई रिप्लाई करे, उसे समझकर कुछ रिप्लाई करे, रिस्पॉन्स दे। So message that produces response. According to Keith Davis, ये इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। अगर आप लोग का सब्जेक्ट BusinessCommunication है तो आप ये लोग ये जो डेफिनेशन है उसे लर्न कर सकते हैं। ये बहुत इजी डेफिनेशन है, इसका हम लोग पढ़ लेते हैं। The transfer of information and understanding from one person to another person is Communication. अपने अंडरस्टैंडिंग को दूसरे तक पहुंचाना ही Communication है according to Keith Davis. It is a way of reaching others with facts, ideas, thoughts and values. हम दूसरे तक कैसे पहुंच सकते हैं? या तो अपने फैक्ट्स जो हमें पता है वो बताकर, अपनी फीलिंग्स बताकर, अपने थॉट्स जो हम लोग सोच रहे हैं वो बताकर, अपने वैल्यूज।